नमस्कार, मैं हूं arjita mishra और आपका स्वागत है India Public Khabar में। 2027 यूपी विधानसभा चुनाव के फाइनल मैच से पहले जल्द ही होने जा रहे उपचुनावों के सेमीफाइनल मैच को लेकर सभी सियासी टीमें अपनी-अपनी पिच मजबूत करने में लगी है। लेकिन इसी कड़ी में पहले से ही congress के साथ गठबंधन की डोर कभी भी टूटने की संभावनाओं के बीच samajwadi party की मुश्किलें उनकी ही एक पुरानी खास साथी ने काफी बढ़ा दी हैं। और यही नहीं, इस पुरानी साथी को साथ मिला है एआईएमआईएम चीफ का। यहां तक की खबरें ये भी आ रही हैं कि चंद्रशेखर आजाद भी अब इन दोनों के साथ आकर Akhilesh Yadav के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी कर सकते हैं। लोकसभा चुनावों में इस बार यूपी में कई नए समीकरण और प्रयोग देखने को मिले। सूबे में अपनी जमीन तलाशती congress के लिए सपा का साथ आना काफी कारगर साबित हुआ और यूपी में सीनियर पार्टी के तौर पर सपा के नेतृत्व में PDA यानी पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक के फॉर्मूले की बदौलत congress यहां वापस कमबैक कर पाई और वो भी पहले से ज्यादा मजबूत स्थिति में। कहा गया कि आगे आने वाले चुनाव भी सपा और congress दोनों साथ मिलकर लड़ेंगे। हालांकि पहले हरियाणा में चुनाव के वक्त सीट शेयरिंग के मामले में congress की तरफ से सपा को साइडलाइन किए जाने और फिर महाराष्ट्र से भी आ रही ऐसी ही खबरों के बीच अखिलेश ने भी उपचुनाव में congress को मजा चखाने का प्लान बना लिया है, जिसकी वजह से congress और सपा गठबंधन के बीच दरार लगातार गहराती जा रही है। लेकिन अब गठबंधन के साथ-साथ Akhilesh Yadav के PDA फॉर्मूले पर भी खतरा मंडरा रहा है। Akhilesh Yadav के PDA के लिए चैलेंज खड़ा करने वाली ये उनकी पुरानी साथी कोई और नहीं बल्कि 2022 में सपा के टिकट से चुनाव लड़कर यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को कौशाम्बी जिले की सिराथू सीट से हराकर सनसनी मचाने वाली apna dal कमेरावादी की Pallawi Patel है। जी हाँ, 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले Pallawi Patel और Akhilesh Yadav में खटास आ गई थी। वजह रही कि पल्लवी लोकसभा सीटों को लेकर अड़ गई, लेकिन अखिलेश ने इनकार कर दिया, लिहाजा गठबंधन टूट गया और इसके बाद पल्लवी ने असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के साथ गठबंधन करके Akhilesh Yadav के PDA की काट निकालते हुए पीडीएम की तर्ज पर चुनावी मैदान में कदम रखा। हालांकि लोकसभा चुनाव में ये गठबंधन कुछ खास नहीं कर सका, लेकिन अब उपचुनाव में एक बार फिर दोगुनी ताकत झोंक कर पीडीएम गठबंधन सपा की रातों की नींद उड़ाने में लगा हुआ है। असल में उत्तर प्रदेश में होने जा रहे 10 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव की लड़ाई अब और दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि सपा और congress के गठबंधन के बाद अब उपचुनाव में Pallawi Patel और असदुद्दीन ओवैसी का पीडीएम गठबंधन भी ताल ठोकने की तैयारी में है। खबरें हैं कि 12 अक्टूबर को लखनऊ में पीडीएम की अहम बैठक में उपचुनाव वाली सीटों पर प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया जा सकता है। कुछ वक्त पहले उत्तर प्रदेश एआईएमआईएम के अध्यक्ष शौकत अली ने यूपी विधानसभा उपचुनाव को लेकर कहा था कि उत्तर प्रदेश की सभी 10 विधानसभा सीटों पर एआईएमआईएम अपने पीडीएम मोर्चे के सहयोगी दलों के साथ मिलकर यूपी उपचुनाव में प्रत्याशी खड़े करेगी। यही नहीं, साथ में एआईएमआईएम के यूपी अध्यक्ष शौकत अली ने कहा कि चंद्रशेखर आजाद को भी खुला ऑफर है। उन्होंने कहा कि आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद भी हमारे साथ आ सकते हैं, तो उनके लिए हमारे दरवाजे खुले हैं। अगर वो भी हमारे साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो शोषित वंचित समाज की लड़ाई और मजबूती से लड़ी जा सकती है। हालांकि शौकत अली ने कहा कि अभी चंद्रशेखर आजाद से उनकी कोई मुलाकात या औपचारिक बात इस संबंध में नहीं हुई है। खबरों की माने तो नगीना सांसद चंद्रशेखर आजाद की पीडीएम में एंट्री लगभग पक्की हो गई है। Pallawi Patel फूलपुर विधानसभा सीट से उपचुनाव लड़ सकती हैं। Pallawi Patel इस सीट पर चुनाव जीतकर samajwadi party को जवाब देना चाहती हैं। हालांकि लोकसभा चुनाव में पीडीएम की परफॉर्मेंस की बात करें तो जिन 18 सीटों पर पीडीएम ने चुनाव लड़ा था उसमें सभी सीटों पर पीडीएम के प्रत्याशियों की जमानत जब्त हो गई थी। वहीं इस नए मोर्चे ने कुशीनगर में स्वामी प्रसाद मौर्य का भी समर्थन किया था। हालांकि उन्हें भी बड़ी हार का सामना करना पड़ा था। स्वामी प्रसाद मौर्य को सिर्फ छत्तीस हजार वोट मिले। वहीं हाथरस सीट से पीडीएम के जयवीर सिंह धनगर चुनाव लड़ रहे थे, जिनको सिर्फ एक हजार छह सौ सात वोट मिले। फिरोजाबाद सीट से प्रेम दत्त बघेल को दो हजार आठ सौ अठहत्तर वोट मिले। रायबरेली सीट से मोहम्मद मोबीन चुनाव लड़ रहे थे, जिन्हें दो हजार एक सौ चौहत्तर वोट मिले। फतेहपुर सीट से रामकिशोर चुनाव लड़ रहे थे, जिनको चार हजार नवासी वोट मिले। और गाजीपुर सीट से ज्ञानचंद्र बिंद को महज तीन हजार एक सौ पैंतीस वोटों से संतोष करना पड़ा। हालांकि अब चुनाव के पहले Pallawi Patel और एआईएमआईएम के गठबंधन में चंद्रशेखर आजाद के शामिल हो जाने से सपा congress के गठबंधन की मुश्किलें बढ़ गई है। इसके अलावा बसपा भी इन चुनावों में पूरे दमखम के साथ उतरी है। ऐसे में india alliance का वोट बढ़ सकता है। वहीं दूसरी तरफ कहा यह भी जा रहा है कि सपा congress से नाराज होकर जो वोटर विकल्प न होने के चलते bjp की तरफ जा सकता था, वो अब पल्लवी के मैदान में होने से उधर डाइवर्ट हो सकता है, जिससे कि bjp को भी अच्छा खासा नुकसान होने की संभावना है। यहां आपको बता दें कि यूपी की जिन दस सीटों पर उपचुनाव होना है उनमें करहल, मिल्कीपुर, सीसामऊ, कुंदरकी, गाजियाबाद, फूलपुर, मझवा, कटेहरी, खैर और मीरापुर सीटें शामिल हैं। साल दो हज़ार बाईस में हुए विधानसभा चुनाव में इनमें से पांच सीटें samajwadi party के और एक सीट आरएलडी ने जीती थी। उस समय आरएलडी का गठबंधन सपा के साथ था। इसके अलावा तीन सीटें bjp को मिली थी और एक सीट bjp के सहयोगी दल निषाद पार्टी के खाते में गई थी। सत्ता पर काबिज bjp ही नहीं बल्कि विपक्ष में samajwadi party और congress भी उपचुनाव की तैयारियों में खास तौर से जुटी हुई है। बसपा प्रमुख मायावती ने भी उपचुनाव की सभी दस सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। ऐसे में Pallawi Patel, ओवैसी और चंद्रशेखर के चुनाव लड़ने का ऐलान मुकाबले को और भी दिलचस्प बना सकता है। ओवैसी और पल्लवी के साथ अगर चंद्रशेखर चुनावी मैदान में उतरते हैं तो ये इंडिया गठबंधन की बेशक टेंशन बढ़ा सकता है। फिलहाल इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के YouTube Channel को, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।